नमस्कार, मैं रवि। आज की इस वीडियो में आपको पढ़ाने वाला हूं काला आजार, जिसे Dum Dum Fever या फिर बेटा black fever के नाम से भी जाना जाता है। आप सभी को पता है हम ProtozonalDisease पढ़ रहे हैं और प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारियों में बेटा अब तक हम तीन बीमारियों के बारे में पढ़ चुके हैं। एक मलेरिया, एक स्लीपिंग सिकनेस जिसे निद्राकारी रोग भी कहा जाता है, एक एलिफेंटियासिस रोग या जिसे आप फाइलेरियासिस रोग के नाम से भी जानते हैं और हिंदी में इसे हाथीपांव रोग कहा जाता है। इन तीन बीमारियों के बारे में अब तक हम पढ़ चुके हैं। आज ये चौथे नंबर की बीमारी है काला आजार, या इसे आप Dum Dum Fever या फिर बेटा black fever के नाम से भी जानते हो। तो बेटा सबसे पहले हेडिंग लगा लीजिए, वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक देखना। काला आजार से जितने भी क्वेश्चन आपसे आपके एग्जाम में पूछे गए हैं वो सभी क्वेश्चन इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट कराने वाला हूँ। जीरो लेवल से लेकर के हाई लेवल तक जो जो पॉइंट बनते हैं बेटा आपकी एग्जाम के लिए वो सभी पॉइंट इस वीडियो में आपको कंप्लीट हो जाएंगे। तो सबसे पहले हेडिंग लगा लीजिए भैया, काला आजार, काला आजार या इसे कहा जाता है Dum Dum Fever या फिर बेटा black fever, ये इसके अन्य नाम है भैया, ठीक है। दमदम बुखार भी लिख देते हैं हिंदी में, अगर आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो, जैसे कि दमदम बुखार, काला बुखार या फिर काला आजार, ये सभी बेटा इसके नाम है इस रोग के। तो पहली बात तो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भैया काला आजार के और क्या क्या नाम हो सकते हैं या इनमें से कौन सा काला आजार का एक अन्य नाम है, तो ये सभी नाम आपको याद रखने हैं। दूसरी बात, ये एक ProtozonalDisease है। <clears throat> ये क्या है भैया? एक ProtozonalDisease है, ProtozonalDisease Hindi में कहा जाता है बेटा ProtozonalDisease को प्रोटोजोआ जनित रोग, प्रोटोजोआ जनित रोग। अब भैया मतलब क्या होता है इस प्रोटोजोआ जनित रोग का? तो बेटा ये ऐसा रोग है जो प्रोटोजोआ के कारण होता है, और ऐसा रोग जो प्रोटोजोआ के कारण होता है ऐसे रोग को कहा जाता है ProtozonalDisease. तो बेटा काला आजार ये भी एक प्रोटोजोआ के कारण होता है, इसलिए हमने इसे कहा कि ये एक ProtozonalDisease है, अर्थात प्रोटोजोआ जनित रोग है या प्रोटोजोआ से होने वाला रोग है। किसी को कोई परेशानी यहाँ तक? ओके। अब बात करते हैं बेटा, आगे बात करेंगे इसके बारे में, यानी कि इस काला आजार के बारे में। उससे पहले मैं आपको इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। देखिए बेटा, हम जो पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं human disease.
human disease, Hindi में कहा जाता है मानव रोग। और इस चैप्टर से बेटा आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए हम इस चैप्टर को बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर के हाई लेवल तक पढ़ रहे हैं। इस चैप्टर की अब तक बेटा 40 क्लास कंप्लीट हो चुकी है, ये 41 नंबर की क्लास है। अब आप कहोगे कि पिछली 40 क्लासों में आपने ऐसा क्या पढ़ा दिया कि इसी चैप्टर की 40 क्लास हो गई। देखिए बेटा, जैसा कि मैंने आपसे शुरुआत में कहा कि हम बिल्कुल जीरो लेवल से लेकर के हाई लेवल तक पढ़ाते हैं। इन पिछली 40 क्लासों में हमने क्या क्या पढ़ा है, तो बैक्टीरियल डिसीज कंप्लीट कर लिया है। अब बैक्टीरियल डिसीज का मतलब क्या होता है, तो बैक्टीरियल डिसीज का मतलब होता है भैया हिंदी में जीवाणु जनित रोग। जीवाणु जनित रोग, ऐसे रोग बेटा जो जीवाणु के कारण होते हैं या बैक्टीरिया के कारण होते हैं, ऐसे रोगों को बैक्टीरियल डिसीज या जीवाणु जनित रोग कहा जाता है। ऐसे कौन कौन से रोग है बेटा जो बैक्टीरिया के कारण होते हैं, तो TB, pneumonia, typhoid, syphilis, leprosy, pertussis, diphtheria, tetanus, plague, cholera, ये सभी बीमारी बेटा बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है। इन एक एक बीमारियों के बारे में हमने एक एक क्लास में पर्सनल पढ़ा था और मैंने आपको बैक्टीरिया के बारे में भी बताया था बहुत सारे तथ्य, जैसे कि बैक्टीरिया की खोज किसने की, और भी बहुत सारी चीज़ें, बैक्टीरिया की कोशिका भित्ति किसकी बनी हुई होती है, बैक्टीरिया में कौन कौन से सेल ऑर्गेनेलीज होते हैं, ये सभी क्वेश्चन बेटा जो आपसे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं उन सभी के बारे में मैंने आपको चर्चा की थी। जैसे ही बैक्टीरियल डिसीज समाप्त हुआ था, हमने स्टार्ट कर दिया था बेटा वायरस डिसीज या वायरल डिसीज। वायरल डिसीज का मतलब होता है विषाणु जनित रोग। ऐसे रोग बेटा जो वायरस के कारण होते हैं, ऐसे रोग जो विषाणु के कारण होते हैं, ऐसे रोगों को कहा जाता है वायरस डिसीज। हमने वायरस के बारे में आपको पढ़ाया था, जैसे कि वायरस की खोज किसने की, सबसे पहले खोजा गया वायरस कौन सा है, सजीव वायरस है क्या, ये सजीव और निर्जीव के बीच की योजक कड़ी है, मैंने आपको बताया था। वायरस की संरचना के बारे में बताया था, वायरस से होने वाले रोगों के बारे में मैंने आपको ट्रिक की सहायता से समझाया भी था। वायरस से कौन कौन से रोग होते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि AIDS, dengue, chikungunya, yellow fever, Zika virus, और बेटा measles, German measles, viral hepatitis, genital herpes. उसके अलावा भी बेटा आता है भैया हाँ polio, rabies, mumps, common cold, SARS, Ebola, influenza, Nipah, swine flu, bird flu, ये सभी रोग बेटा वायरस से होने वाले रोग हैं। उसके बाद में जैसे ही वायरस डिसीज समाप्त हुआ था बेटा, इन सभी बीमारियों के बारे में हमने पर्सनल एक एक क्लास में पढ़ा था बेटा। फिर हमने फंगल डिसीज स्टार्ट किया था। फंगल डिसीज का मतलब होता है बेटा कवक जनित रोग।
ऐसे रोग जो कवक के कारण होते हैं, ऐसे रोगों को कहा जाता है कवक जनित रोग। ऐसे रोगों को कहा जाता है बेटा कवक जनित रोग। और कवक से होने वाली बीमारियों के बारे में भी मैंने आपको बताया था, जैसे कि रिंगवॉर्म। रिंगवॉर्म का मतलब होता है बेटा हिंदी में दाद, इसके बीच खाज, बाल्डनेस, जिसे आप गंजापन कहते हो वो भी एक कवक से होने वाली बीमारी है। अस्थमा, जिसे आप दमा रोग कहते हो वो भी कवक से होने वाली एक बीमारी है। और एथलीट फुट डिसीज या एथलीट फुट डिसीज वो भी एक कवक से होने वाली बीमारी है। तो इन बीमारियों के बारे में हमने पढ़ा था। जैसे ही हमारा फंगल डिसीज समाप्त हुआ था बेटा, उसके बाद में हमने स्टार्ट कर दिया था Protozonal Disease. Protozonal Disease अर्थात प्रोटोजोआ जनित रोग। प्रोटोजोआ जनित रोग, ऐसे रोग बेटा जो प्रोटोजोआ के कारण होते हैं, ऐसे रोगों को कहा जाता है Protozonal Disease. और इस Protozonal Disease में भी बेटा अब तक हम 3 बीमारियों के बारे में पढ़ चुके हैं। प्रोटोजोआ से कौन कौन सी बीमारी होती है तो मैं आपको लिख देता हूँ। मलेरिया एक प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी है। दूसरी है भैया स्लीपिंग सिकनेस, इसे हिंदी में निद्रा रोग भी कहा जाता है या फिर निद्राकारी रोग कहा जाता है। ठीक है भैया। तीसरी बीमारी है भैया एलिफेंटियासिस रोग, एलिफेंटियासिस डिसीज या फिर इसे ही कहा जाता है फाइलेरियासिस डिसीज या डिसीज। हिंदी में कहा जाता है बेटा इस रोग को हाथी पांव रोग। तो बेटा लास्ट क्लास में हमने एलिफेंटियासिस डिसीज के बारे में चर्चा की थी, यानी कि हाथी पांव रोग के बारे में चर्चा की थी। मैंने आपको बताया था कि इस रोग में व्यक्ति का या रोगी का एक पैर सूज करके बेटा हाथी के पांव के समान हो जाता है। उससे पहले मलेरिया और स्लीपिंग सिकनेस के बारे में हम पढ़ चुके हैं। आज के इस वीडियो में बेटा हम पढ़ने वाले हैं काला आजार के बारे में। तो मैं ये भी लिख देता हूँ भैया, काला आजार या फिर दम दम फीवर, ये भी बेटा एक प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी है। नंबर 5 पर हम पढ़ने वाले हैं बेटा कल अमोइबियासिस। नंबर 6 पर हम पढ़ेंगे डायरिया के बारे में और नंबर 7 पर हम पढ़ेंगे बेटा पायरिया के बारे में। ये प्रोटोजोआ से होने वाले हमें 7 बीमारियां पढ़नी है, क्योंकि अक्सर यहाँ से ही आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो जो मैं पढ़ाता हूँ बेटा सिर्फ उनको याद कर लो और ज़्यादा आपको कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। आपके पिछले एग्जाम में जो क्वेश्चन आए हैं उनकी प्रैक्टिस कर लेना, मैं करवा दूंगा। 1 फरवरी से याद रहे बेटा, रेलवे के लिए एक स्पेशल बैच तैयार हो रहा है।
उस पर काम चालू है, अभी तक मैंने उसका टाइम फिक्स नहीं किया है। अब तक रेलवे में biology से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, चाहे वो रेलवे की कोई सी भी एग्जाम हो, ग्रुप डी हो, आरपीएफ हो, एनटीपीसी हो, एएलपी टेक्नीशियन वाली हो, कोई सी भी एग्जाम हो, अब तक जितने भी क्वेश्चन रेलवे में पूछे गए हैं वो सभी क्वेश्चन biology के मैं आपको एक एक करके चैप्टर वाइज करवाने वाला हूँ। इतनी बात क्लियर है? किसी को कोई प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। तो बेटा ये हो गए आपके protozoa से होने वाली बीमारी। तो Protozonal Disease भी आपको मैंने याद करवा दी, तीन बीमारियों के बारे में हम पढ़ चुके। आज की इस वीडियो में हम काला आजार के बारे में पढ़ने वाले हैं बेटा। तो अगर ये कहानी समझ में आ गई है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया स्क्रीनशॉट, ओके। अब मिटा देता हूं भैया और फिर हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं मेरे बारे में बता देता हूं कि मेरा नाम रवि है। मैं सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए biology पढ़ाता हूं। जो कंटेंट आपको पेड कोर्स में उपलब्ध नहीं होता है उससे अच्छा कंटेंट देने की कोशिश करता हूँ। आपको हमारे साथ जुड़ने के लिए एक रुपये देने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, जिससे आपके पास हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच सके। गाइज मैंने biology के बहुत सारे चैप्टर करवा रखे हैं, बहुत सारे चैप्टर के एमसीक्यू क्वेश्चन करवा रखे हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। एक महत्वपूर्ण सूचना, मैं हर रोज कम्युनिटी पोस्ट में biology का एक बेहतरीन क्वेश्चन डालता हूं, जिसका आंसर हर रोज 200, 300, 400 स्टूडेंट देते हैं। बेटा आप भी दीजिए, क्योंकि biology के बेहतरीन क्वेश्चनों पर आपकी पकड़ रहेगी। और ये ऐसे क्वेश्चन होते हैं या तो आपसे आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में पहले पूछे गए होते हैं या फिर बेटा आगे पूछे जाने की संभावना होती है। तो अगर आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन मिल जाता है तो अच्छी बात है। इसलिए हर रोज बेटा कम्युनिटी पोस्ट में हर रोज जो पोस्ट आती है उसका आंसर जरूर दिया करो। देखिए ओके भैया, अब शुरुआत करते हैं काला आजार की। जैसा कि मैंने आपसे शुरुआत में कहा कि इसको अन्य नाम से जाना जाता है, दम दम फीवर कहा जाता है, black fever कहा जाता है, दमदम बुखार, काला बुखार, काला आजार। फिर मैंने कहा कि ये एक Protozonal Disease है। ये क्या है भैया? ये एक Protozonal Disease है, यानी कि प्रोटोजोआ जनित रोग है, यानी कि ये ऐसा रोग है बेटा जो प्रोटोजोआ के कारण होता है। और अक्सर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सी बीमारी एक प्रोटोजोआ के कारण होती है। अब उस प्रोटोजोआ का नाम क्या है भैया? भाई उस प्रोटोजोआ का नाम क्या है जिसके कारण आपको ये बीमारी होती है? तो उसका है लेशमानिया, लेशमानिया डोनोवानी, लेशमानिया डोनोवानी, लेशमानिया डोनोवानी। ये एक प्रोटोजोआ है बेटा, और इसी प्रोटोजोआ के कारण आपको बीमारी होती है। कौन सी? काला आजार या दम दम फीवर। इतनी बात क्लियर है। अब बेटा आप सभी को पता है जो प्रोटोजोआ होगा वही हमारा क्या होगा, वही हमारा पैथोजन होगा, वही हमारा रोगजनक होगा। अब जनक का मतलब क्या होता है? जनक का मतलब होता है बेटा जन्म देने वाला।
और रोग का मतलब क्या होता है? रोग का मतलब होता है बेटा बीमारी, यानी कि जो बीमारी को जन्म देता है वो होता है रोगजनक, वो होता है बेटा पैथोजन। अब जो बीमारी कौन कौन करता है हमारे शरीर में, तो जितने भी माइक्रोब्स है बेटा वो सभी, भाई जितने भी सूक्ष्म जीव है वो सभी करते हैं, जैसे कि वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ और फंगस, ये सभी करते हैं बेटा। तो इन सभी के कारण आपको बीमारी होती है। तो आपको जो पैथोजन होता है, जो रोगजनक होता है बेटा, इसके बारे में आपके एग्जाम में पूछा जाता है। और याद रखना जो पैथोजन होगा वो भैया आपका माइक्रोब्स होगा, वो सूक्ष्म जीव होगा, कोई वायरस होगा, कोई बैक्टीरिया होगा, कोई प्रोटोजोआ होगा, कोई फंगस होगा, कोई कवक होगा। तो यहाँ पर जो काला आजार जो बीमारी हो रही है बेटा वो एक प्रोटोजोआ के कारण हो रही है, और उस प्रोटोजोआ का नाम है बेटा लेशमानिया डोनोवानी। और इसी प्रोटोजोआ को हम कह सकते हैं कि ये काला आजार का पैथोजन है, यानी कि रोगजनक है। भाई इस बीमारी को जन्म देने वाला कौन है? तो यही तो है प्रोटोजोआ। तो भैया ये काला आजार का पैथोजन होगा, रोगजनक होगा। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि जो काला आजार बीमारी है, kala azar disease है, अगर इस रोग का पैथोजन का नाम क्या है या रोगजनक का नाम क्या है या प्रोटोजोआ का नाम क्या है, तो बेटा आपको लेशमानिया डोनोवानी ही आंसर देना है। किसी को कोई परेशानी आता बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। और देखिए भैया, अब बात करते हैं वेक्टर की। वेक्टर का मतलब होता है वाहक, या फिर आप रोग वाहक भी कह सकते हो। जो बीमारी को फैलाता है, जो रोग को फैलाता है, वो होता है बेटा रोगवाहक। एसएससी में एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में रोगों को फैलाने वाले जीवों को क्या कहा जाता है? तो बेटा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में रोगों को फैलाने वाले जीवों को कहा जाता है वेक्टर, यानी कि वाहक। क्या कहा जाता है? वेक्टर यानी कि वाहक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वेक्टर यानी कि वाहक कहा जाता है। और बीमारी को कौन फैलाता है? तो बेटा एक मच्छर है जिसके कारण आपको ये बीमारी होती है, और उस मच्छर का नाम है बेटा बालू मक्खी। सॉरी मच्छर नहीं है भैया, एक मक्खी है और उस मक्खी का नाम है बालू मक्खी। सॉरी, उस मक्खी का नाम क्या है? बालू मक्खी। और इसी मक्खी के कारण बेटा आपको काला आजार रोग होता है। और ये क्वेश्चन आपसे एक बार एसएससी के एग्जाम में पूछा गया है। मैं यहाँ पर स्क्रीनशॉट लगा दूंगा, मुझे टाइम देख लेने दो, हाँ 15 मिनट पर है ना, हाँ तो मैं स्क्रीनशॉट लगा दूंगा कि भाई ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ये देख लेना, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते बेटा, आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इतनी बात क्लियर है। तो याद रखना है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि जो काला आजार है उसका वेक्टर यानी कि उसका वाहक क्या है, तो बालू मक्खी है। याद रखना बेटा, जो घरेलू मक्खी होती है, जो घरेलू मक्खी होती है, इस घरेलू मक्खी से बेटा दो बीमारी होती है। इस घरेलू मक्खी से दो बीमारी होती है, एक होता है पोलियो और एक होता है अमोबियासिस, ये याद रखना, अमोबियासिस एक प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी है और पोलियो एक वायरस से होने वाली बीमारी है। दोनों ही बीमारी अलग है, लेकिन दोनों के वाहक सेम है बेटा, ये घरेलू मक्खी से फैलने वाली बीमारी है। ओके, एक होती है बेटा सीसी मक्खी, सीसी मक्खी, और इस सीसी मक्खी से बेटा स्लीपिंग सिकनेस बीमारी होती है। स्लीपिंग सिकनेस, इस स्लीपिंग सिकनेस को कहा जाता है बेटा हिंदी में निद्रा रोग, जो कि एक प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी है। ये भी लिख लेना। तीन मक्खियों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तीनों के तीनों मक्खियों के बारे में मैंने आपको बता दिया। यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होनी चाहिए भैया, 1% भी। अब भैया इसमें क्या लक्षण दिखाई देते हैं इस रोग में वो देख लीजिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट जो था बेटा वो आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा जाता था वो मैंने आपको बता दिया। इसमें भैया बुखार आएगा रोगी को, बड़ी आंत में इन्फेक्शन रहता है, बड़ी आंत में इन्फेक्शन रहता है भैया इस रोग में। जो आपका लीवर होता है उस लीवर में भी इन्फेक्शन रहता है। उसके अलावा जो पलिया होता है उसका आकार बढ़ जाता है, सूजन आ जाता है, उसका आकार बढ़ जाता है। इसके अलावा कफ रहेगी, शरीर में कमजोरी रहती है, शरीर में कमजोरी रहती है, त्वचा लटकने लग जाती है, बेटा। ये सिम्टम्स आपको देखने को मिलेंगे। और इसमें प्रभावित तंत्र पूछा जाए तो भैया अगर बड़ी आंत और लीवर में इन्फेक्शन है तो भैया आप समझ सकते हो कि पाचन तंत्र प्रभावित होगा। कौन सा तंत्र प्रभावित होगा? पाचन तंत्र प्रभावित होगा, खाना अच्छे से पचेगा नहीं, शरीर में कमजोरी आएगी, कफ रहेगा, बहुत तेज बुखार आएगा, बड़ी आंत में इन्फेक्शन होता है, लीवर में इन्फेक्शन, पलिया का आकार बढ़ जाता है, पलिया सूज जाता है, कफ रहती है, शरीर में कमजोर रहती है, त्वचा लटकने लग जाती है इस बीमारी में। शरीर का वजन भी कम हो जाता है बेटा, शरीर में कमजोरी रहती है, शरीर का वजन भी कम हो जाता है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। शरीर का वजन भी कम हो जाता है, मैं यहाँ लिख देता हूँ। प्रभावित तंत्र पूछे तो बता देना भैया, पाचन तंत्र है। शरीर का वजन कम हो जाता है, शरीर का वजन भी कम हो जाता है। ये याद रखना, कभी कभी बेटा प्रभावित तंत्र भी पूछ लिया जाता है आपके एग्जाम में, तो ये चीज़ें भी आपको याद रखनी। ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना है बेटा इस रोग में, आपको जो भी याद रखना था वो मैंने आपको बता दिया। इसका पैथोजन यानी कि प्रोटोजोआ का नाम, रोगजनक का नाम, इसके वेक्टर का नाम और इसके लक्षण और प्रभावित तंत्र। और एक आपको ये याद रखना है कि protozoa से होने वाली बीमारी है। इससे ज़्यादा आपको कुछ याद नहीं रखना भैया, जो याद रखना चाहिए था वो मैंने आपको करवा दिया। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया, ओके। इस चैप्टर को मैंने कंप्लीट करवा रखा है बेटा। इससे पहले की 40 क्लास अगर आपने नहीं देखी है तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर चेकआउट कर लेना। इतनी बात क्लियर है? ओके भैया, देखते रहिए। बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी मैंने आपको पढ़ा दी, वायरस से होने वाली बीमारी मैंने आपको पढ़ा दी, कवक से होने वाली बीमारी मैंने आपको पढ़ा दी। अब protozoa से होने वाली बीमारी हम पढ़ रहे हैं, जिसमें चार बीमारी अब तक कंप्लीट हो चुकी है, 3 बीमारी और बची हुई है, एमोबियासिस, पायरिया और डायरिया। इन बीमारियों के बारे में पढ़ाने के बाद में बेटा हम जेनेटिक डिसीज यानी कि अनुवांशिक रोग स्टार्ट करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम। चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर कर दो। Bye bye.